हे एवरीवन, मेरा नाम अभिषेक है और अगर आप सोच रहे हो कि वीडियो का टाइटल इस तरीके से रखने की ये वजह है कि ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ मिल सकें, तो आप बिल्कुल सही सोच रहे हो। <laughs> लेकिन इस बात की पक्की गारंटी है कि आपको पर्सपेक्टिव ज़रूर मिलेगा। अम, तो ये वीडियो है जिसमें Zakir Naik साहब ने कुछ बात कही होगी जिसमें कि उन्होंने नॉनवेज को जस्टिफाई ठहराया होगा, नॉनवेज ईटिंग को, जो कि वो हमेशा करते हैं, और Aacharya Prashant जी ने उस पर एक जवाब दिया है, तो वो देख लेते हैं।
सर आपका
ओके, एक क्वेश्चन है सर आपको वीडियो देख के, अच्छा ये पढ़ ही रहे हैं तो इनको ही पढ़ लेने देते हैं।
वीडियो देखने के बाद मैंने डॉक्टर Zakir Naik के वीडियो देखे।
कोई भी वेजिटेबल दुनिया में नहीं है जिसमें सारे आठ अमाइनो एसिड मौजूद है, लेकिन नॉनवेज फूड में अमाइनो एसिड मौजूद है।
मैं भ्रम में पड़ गया हूँ। भ्रम में पड़ नहीं गए हो, भ्रम फैलाया जा रहा है। किसने कह दिया पौधों में नहीं मिल रहे? अमीनो एसिड तुम्हें लेने ही है तो पौधों से ले लो भाई। जानवरों के शरीर में भी वो पेड़ पौधों से ही आए हैं, वो खुद नहीं पैदा कर रहे जानवर। जानवरों को भी ये जो शेष अमीनो एसिड है वो पेड़ों से और पौधों से ही लेने पड़ते हैं। तुम जो मांस खा रहे हो वो मांस बहुत महंगा है, जितना पृथ्वी का औसत तापमान।
ओके, एक सेकेंड, ये अमीनो एसिड की बात हो गई है। um, देखो, क्या जस्ट vegetarian डाइट से इंसान की सारी न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत पूरी हो सकती है कि नहीं हो सकती? तो अगर आपको लगता है कि आपकी आपको इस बात का बिल्कुल पक्का यकीन, सही जवाब पता है, तो आप गलत हो, क्योंकि जिन भी सोर्सेज को आप यूज़ कर रहे हो ना, जैसे कि Podcast या रिसर्च या ये या वो या ये, ये सारी जो चीज़ें होती हैं ना, क्योंकि यही आपका सोर्स है, आपने खुद से जाके पर्सनल लेवल पे रिसर्च नहीं की चीज़ों को लैब में ले जाके, ठीक है। तो जो ये सोर्स है ना, ये इसलिए फ्लॉड है क्योंकि जो इस तरीके की रिसर्चेज होती हैं ये फंडेड बाय होती हैं कंपनीज, जैसे कि बहुत बड़ी बड़ी कंपनी है, जैसे अमेरिका में कंपनी है उसका नाम है टाइसन फूड्स, वो एक जे बी एस फूड्स एक और कंपनी है, ये बड़ी बड़ी कंपनीज हैं मल्टीनेशनल, जो कि बिलियंस ऑफ डॉलर का बिजनेस करती हैं Meat का, ठीक है। और इस तरह की वहाँ और भी कंपनीज हैं, और अमेरिका में ही नहीं हर दुनिया के, स्पेशली वेस्टर्न कंट्रीज़ में, जहाँ से कि ये रिसर्चेस आती हैं मेनली। तो ये कंपनीज़ क्या करती हैं, इस तरीके की रिसर्चेस को फंड करती हैं जिससे कि ये पता लगाया जा सकता है कि नॉनवेज से क्या-क्या फ़ायदे होंगे और क्यों वो बहुत नेसेसरी है, ताकि उनका बिजनेस चलता रहे। ऐसा सिक्सटीज़ में सिगरेट्स के ऊपर होता था, और समय, हर समय में इस तरीके की इन्फॉर्मेशन क्रिएट की जाती है जिससे एक सर्टेन टाइप के बिजनेस को फ़ायदा मिलता है। बेसिकली फॉलो द मनी जो जवाब है इसका। बट क्या ये हंड्रेड परसेंट सही है या हंड्रेड परसेंट गलत है, ये आपको कभी भी इसका सही जवाब नहीं मिल सकता, क्योंकि जो इसकी, जो जिनके फेवर में जा रहा होगा वो इसके फेवर में बातें या रिसर्च निकालेंगे, जो या रिसर्चेस को कोट करेंगे, और जिनके ये नेगेटिव में जा रहा होगा, जिनके, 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 जिनका आइडियोलॉजी ये होगी कि ये खाना गलत है, वो इसके अगेंस्ट बातें निकालेंगे। फॉर एग्जांपल इन्होंने एक uh, बात कही कि अमीनो एसिड्स मिल जाते हैं प्लांट से। अगर देखा जाए तो इसका आप खुद के ऊपर एक टेस्ट कर सकते हो। आप खुद एक इंसान के तौर पे vegetarian बन के एक साल देख सकते हो और उसका देख सकते हो कि आपकी बॉडी पे उसका किस तरीके का प्रभाव पड़ेगा। पर्सनली मेरा ये मानना है कि हर इंसान की बॉडी टाइप अलग होती है, हर इंसान की बॉडी की नीड्स अलग होती है। कोई इंसान थोड़ा वज़न में ज़्यादा होता है, कोई कम होता है, तो ऑफकोर्स उनकी डाइटरी नीड्स डिफरेंट होंगी। आ, किसी की स्ट्रेंथ की प्रॉब्लम नहीं होती, किसी की स्ट्रेंथ की प्रॉब्लम होती है, दूसरी डेफिशिएंसीज हो सकती है बॉडी में। तो मेरे हिसाब से हर इंसान की डाइटरी नीड्स अलग होती हैं और ये चीज़ पर्सन टू पर्सन वेरी करती है। नॉनवेज खाना मेरी नज़र में सिर्फ मोरली गलत है और उस मोरली गलत होने की सिर्फ एक वजह है क्योंकि आप एक दूसरे व्यक्ति की, एक व्यक्ति नहीं, एक जानवर की हत्या कर रहे हो। सिर्फ इतनी सी सिंपल, मेरा पर्सनल लॉजिक बहुत सिंपल है इस मामले में। मोरली वो गलत है। और एक और चीज़ ये है कि ग्रीन हाउस गैस आज के लेवल पे जो इंडस्ट्रियल लेवल एनिमल फार्मिंग हो रही है वो सस्टेनेबल नहीं है लॉन्ग रन में, क्योंकि उसकी वजह से ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन बहुत बढ़ गया है। और कोई इस बारे में बात नहीं करता, हर कोई you know like global warming की बात करता है या क्लाइमेट चेंज की बात करते हैं। अब टर्मिनोलॉजी चेंज हो गई ग्लोबल वार्मिंग से क्लाइमेट चेंज नई टर्म आ गई है। बट उसमें जो नॉन वेज इंडस्ट्री है या Meat इंडस्ट्री है उसके द्वारा जो एमिशंस हो रहे हैं उसकी कोई बात नहीं करता। हर कोई you know carbon fuels के ऊपर ज़रूर बात करता है, क्योंकि I guess उन लोगों को भी ये चीज़ इफेक्ट करती होगी। बट एनीवे मेरी नज़र में ये दो फ्लॉज हैं इस चीज़ में, आज के लेवल का इंडस्ट्रियल लेवल जो Meat प्रोडक्शन है वो, और उसका जो मोरल एस्पेक्ट है, ये दो चीज़ें मुझे नेगेटिव लगती हैं personally. Anyway let's move on.
तापमान बढ़ गया है, सब कुछ प्राथमिक तौर पर हो रहा है मांसाहारियों की कृपा से,
हाँ, ये भी यही कह रहे हैं कि टेम्परेचर ग्लोबल ग्लोबल टेम्परेचर बढ़ गया है।
क्योंकि उनको या तो ये पता नहीं है या पता होने पर भी नादान अनजान बने रहते हैं। किसने कह दिया पौधों में नहीं मिल रहे? जिन सज्जन के तुमने नाम का उल्लेख किया है उन सज्जन के बारे में भी मैं यही कहूंगा, या तो उन्हें तथ्यों की जानकारी नहीं है या जानकारी होते हुए भी वो तथ्यों को दबा छिपा रहे हैं, विकृत कर रहे हैं, होगा कोई उद्देश्य। समझ रहे हो? समझ रहे हो? समझ रहे हो ना?
अ, इस बारे में मैं बस ये जितनी मेरी अंडरस्टैंडिंग है वो है कि जानकारी नहीं है या है, ये शायद इतनी बड़ी बात नहीं है। जिन सज्जन की बात हो रही है वो एक ख़ास लेंस से चीज़ों को देखते हैं जो कि Religion है, और उनके Religion के हिसाब से क्योंकि ये जस्टिफाइड है तो वो उसे जस्टिफाइड मानते हैं। ये मेरी अंडरस्टैंडिंग है। और फिर उसको वो Science से जस्टिफाई करें या जिस चीज़ से भी जस्टिफाई करें, that is another different thing. But ये बेसिकली इसकी जो मोटिवेशन आ रही है, अगर आप ये सोच रहे हो कि क्यों ऐसा वो कर रहे हैं, तो वो ये है कि क्योंकि उनका Religion ऐसा कहता है, नॉनवेज खाना उनके Religion में जस्टिफाइड है, जो कि सिर्फ उनके नहीं, क्रिश्चियंस के में भी है, हिंदूज़ में भी सर्टेन सेक्शंस है जिनमें है, जैसे जो शैव समुदाय है। तो ये जो मोटिवेशन आ रही है इसको जस्टिफाई करने की, वो वहाँ से आ रही है। और फिर अपने प्री कंसीव्ड उसको जो लोग जस्टिफाई करते हैं Science का इस्तेमाल करके या चीज़ें इस तरीके की दूसरी जो उनके फेवर में, अगेन अगेन जो अपना बिजनेस को जस्टिफाई करने के लिए Science का यूज़ कर रहे हैं, वैसे ही ये अपने Religion को जस्टिफाई करने के लिए Science का यूज़ कर रहे हैं अपने हिसाब से।